मित्रों, आगामी समीक्षा अधिकारी प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के लिए आपके अपने चैनल पर चल रही अमोघ श्रृंखला के अंतर्गत आज यह अमोघ श्रृंखला का चौदहवां वीडियो है और पर्यायवाची का दूसरा वीडियो है। यानी इसके पहले कुल तेरह वीडियो हम अपलोड कर चुके हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले नए साथी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि नए वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता रहे। चलिए प्रारंभ करते हैं अमोघ श्रृंखला का चौदहवां वीडियो। देखते हैं, यह पर्यायवाची का दूसरा भाग है। पहले भाग में हमने कुल आपको बारह शब्दों के पर्यायवाची जो कि अति महत्वपूर्ण है वो बता दिए थे। यहाँ पर कुछ पर्यायवाची ऐसे हैं जो बार बार पूछे जा सकते हैं, बार बार पूछे जाते हैं। मैंने देखा जैसे एक बार खर का जो है दो बार समीक्षा अधिकारी की परीक्षा में प्री और मेंस दोनों में आया था। तो इस प्रकार के कुछ पर्यायवाची हैं। आप देखेंगे वासुदेव नंदन जी की जो पुस्तक है जो मैंने बताई थी, उसमें पर्यायवाची वाला जो पोर्शन है उसके थोड़ा और आगे जाएंगे, चार या पाँच पन्ने बाद, तो इस प्रकार के कई सारे शब्द दिए हैं जिनके एक शब्द के कई अर्थ होते हैं। ठीक है, तो इनसे ही हम स्टार्ट कर रहे हैं, इनसे ही प्रारंभ कर रहे हैं। देखते हैं अक्ष। अक्ष का अर्थ होता है आँख, सर्प, ज्ञान, मंडल, रथ, धुरी, पहिया, कील और चौसर का पासा। आगे देखते हैं अमृत। अमृत का पर्यायवाची होता है स्वर्ण, जल, पारा, दूध और अन्न, यानी इन सब का पर्यायवाची अमृत होता है। आगे देखते हैं कोटि। तो कोटि किन तीन का पर्यायवाची होता है? धनुष का सिरा, श्रेणी और करोड़। करोड़ कोटि गिनती वाला है। कोटि एक होता है कि ये किस कोटि का है या इसका प्रकार क्या है या श्रेणी क्या है, तो वो एक कोटि हो गया। और एक धनुष का सिरा, उसको भी कोटि कहा जाता है। और चौथा देखते हैं खर। खर दुष्ट को खर कहा जाता है। गधा का पर्यायवाची खर होता है। तिनका, जैसा नहीं खरपतवार बोलते हैं, तिनका का पर्यायवाची खर होता है। और एक राक्षस का नाम था खर दूषण, आपने सुना होगा खर दूषण। ठीक है, तो खर जो है वो राक्षस का नाम था। आगे चलते प्रारंभ करते हैं तेरहवां। आज यहाँ शब्द जो दिया है वो है जल। जल के पर्यायवाची देखते हैं। यहाँ पर हमने तीन या चार पर्यायवाची ऐसे हैं जिनसे कुछ शब्द इधर उधर करके पर्यायवाची बन जाते हैं। जैसे जल है, इसके बाद कमल, कमल के बाद बादल, बादल के बाद समुद्र। ठीक है, तो जल से प्रारंभ करते हैं और आपको बताते हैं किस तरीके से इन सब के पर्यायवाची एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। चलिए देखते हैं। इसका पर्यायवाची है पानी, अम्ब, अम्भ, आब, तोय, अप, आप, अपक, उदक, सलिल, नीर, शंबर, उड, पाथ, वारि, पय, मेघपुष्प, रस, घनरस, अमृत, सर्वमुख और पय। ये इतने पर्यायवाची किसके हो गए? जल के। अब इसमें ज लगा देंगे, जल के पर्यायवाची में ज लगा देंगे तो किसके बन जाएंगे? कमल के पर्यायवाची बन जाएंगे। किसके? कमल के, यानी जल में उत्पन्न होने वाला। ज का अर्थ होता है उत्पन्न होने वाला। ज प्रत्यय लगने का अर्थ है कि उत्पन्न होने वाला।
चलिए आगे देखते हैं कमल के पर्यायवाची। देखिए अम्ब माने जल होता है, अम्बुज माने क्या हो गया, कमल हो गया। जलज, अम्भोज, अब्ज, नीरज, वारिज, जलज, सरोज। सर माने तालाब, तालाब में उत्पन्न होने वाला इसलिए सरोज बोलते हैं। सरोद, पंकज, पंक, पंक माने कीचड़ होता है, कीचड़ में उत्पन्न होता है इसलिए इसका नाम कमल का एक पर्यायवाची पंकज भी है। जलजात, राजीव, अरविंद, पद्म, कज, कंज, सरसीरुह और सरोरुह। देखिए सरसीरुह और सरोरुह दोनों कमल के पर्यायवाची हैं, दोनों महत्वपूर्ण पर्यायवाची हैं। पंकरुह, सरसिज, पाथोरुह, पाथोज, नलिन, शतपत्र, शतदल, कुशेशय और कुवलय। देखिए कुशेशय और कुवलय ये कमल के पर्यायवाची हैं। आप लोग बताइए, मैंने कई बार अभ्यास कराया है, बताइए किसलय किसका पर्यायवाची है? किसलय जो है वो किसका पर्यायवाची है? किसलय जो है कमल का पर्यायवाची नहीं है। कुशेशय और कुवलय ये दोनों पर्यायवाची कमल के हैं। इसके बाद कोकनद, पुंडरीक और इंदिवर, वास्तव में ये कमल के रंगों पर आधारित पर्यायवाची हैं। आप लोग ये वन वर्ड में आपने पढ़े होंगे कि कोकनद किस रंग के कमल को कहते हैं, पुंडरीक किस रंग के कमल को कहते हैं और इंदिवर किस रंग के कमल को कहते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप कमेंट करके हमको बताएंगे कि कोकनद, पुंडरीक और इंदिवर ये इनके कमल का किस कौन कौन सा रंग होता है। सारंग और तामरस ये पर्यायवाची हो गए कमल के। <clears throat> आगे देखते हैं पंद्रहवां, बादल के पर्यायवाची। अब अभी तक हमने पढ़ा था जा लगा देंगे तो कमल के हो जाएंगे, अब द लगा देंगे तो किसके हो जाएंगे, बादल के। <clears throat> देखते हैं अम्बुद, जलद, नीरद, वारिद, जलधर, जल धारण करने वाला। भाई बादल में जल ही तो धारित होता है, तो जलधर, बलाधर, बलाहक, पयोद, पयोधर, धाराधर, वारिधर, वारिवाह, मेघ, घन, अभ्र, जीमूत, परजन्य। यहाँ पर तीन पर्यायवाची ये बहुत महत्वपूर्ण हैं, जीमूत, परजन्य और अर्णोद। ये तीन पर्यायवाची बादल के हैं और बहुत महत्वपूर्ण हैं। आप याद रखेंगे अर्णव और अर्णोद में अंतर होता है। अर्णव जो है वो समुद्र का पर्यायवाची है, आगे आपको बताएंगे हम, और अर्णोद जो है वो किसका है, बादल का पर्यायवाची है। आगे देखते हैं सोलहवां, समुद्र के पर्यायवाची। अब क्या करेंगे, जल में धी लगा देंगे, धी माने होता है भंडार, तो जल में धी लगा देंगे तो जलधि, इस प्रकार से जो बनेंगे, या जल के पर्यायवाची में जब धी लगा देंगे तो वो समुद्र के पर्यायवाची बन जाएंगे। देखिए जलधि, उदधि, पयोधि, अब्धि, नीरधि, वारिधि, पयोनिधि, नीरनिधि, वारीश, नदीश। देखिए वारिधन ईश, नदी धन ईश, यानी नदियों का स्वामी, ठीक है। पारावार ये महत्वपूर्ण है। पारावत जो है वो किसी और का पर्यायवाची है। आप लोग बताइए पारावत किसका पर्यायवाची है? पारावार जो है समुद्र का पर्याय है। जलधाम, सरितपति, कंपति, यहाँ पर तीन जो है महत्वपूर्ण है। कंपति, अर्णव, अब्धि, ये तीन चार हैं जो अत्यंत महत्वपूर्ण है। पारावार, ठीक है। अर्णव अभी मैंने बताया था, अर्णव समुद्र का है और अर्णोद जो है वो बादल का है। आगे देखते हैं हाथी के पर्यायवाची देखते हैं। हाथी के पर्यायवाची हैं, देख लेते हैं। कुंजर क्या क्या है? कुंजर, कुंभी। देखिए कुंभिल जो है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए हमें कि कुंभिल किसका पर्यायवाची है। अब आप अपनी तैयारी को अंतिम रूप दे रहे होंगे तो अब जरा भी यहाँ पर असावधानी नहीं बरतनी है, अच्छे से बिल्कुल एक एक शब्द को समझते हुए चलना है। मतंग, मतंग जो है वो हाथी का पर्यायवाची है। गयंद, गयंद हाथी का पर्यायवाची है। हस्ती, हाथी को तत्सम रूप जो है वो हस्ती होता है तो इसका पर्यायवाची भी है। करी, करी भी इसका पर्यायवाची है। कटि, दंती, द्वीप, द्वीप जो है वो हाथी का पर्यायवाची है। द्विरद, रद माने होता है दांत, दो दांत होते हैं इसलिए इसका एक पर्यायवाची द्विरद भी है। कुंजर, वितुंड, देखिए बहुत महत्वपूर्ण है, वितुंड सुंदर, सॉरी सिंधुर, सिंधुर और वितुंड ये दोनों बहुत महत्वपूर्ण है। सिंधुर जो है हाथी का है, लेकिन सैंधव, सैंधव किसका है? घोड़ा का है। आप लोग इस प्रकार से जो मिलते जुलते हैं होते हैं, जिसको सम समश्रुत भिन्नार्थक शब्द कहा जाता है, इस प्रकार के शब्दों से थोड़ा सचेत रहेंगे, क्योंकि सैंधव और सिंधुर में एक ही जैसे लगभग मिलते जुलते लगते हैं और इसमें कंफ्यूज करने को ये विकल्प में हो सकते हैं। तो सिंधुर हाथी का होता है और सैंधव घोड़े का होता है। नाग, वारण और मदकल ये पर्यायवाची होते हैं हाथी के। आगे देखते हैं। घोड़ा के पर्यायवाची सैंधव, तुरग, मैंने बताया ना सिंधुर जो है वो हाथी का है और सैंधव घोड़ा का है। तुरग, तुरंग, किवयान, हय, रविसुत, विमानक, घोटक, बाज और वाजी, ये पर्यायवाची हो गए घोड़ा के। आगे देखते हैं गधा, गधा के पर्यायवाची हैं रासभ, बहुत बार पूछा गया, रासभ और वेसर ये दोनों बहुत महत्वपूर्ण है। खर तो समीक्षा अधिकारी की परीक्षा में आया था, लिखा हुआ था खर निम्न में से किसका पर्यायवाची नहीं है, और तीन वहाँ दिए थे जो मैंने ऊपर बताए हैं और एक नहीं था उसमें से। रासभ, धूसर, वेशर, खर, गर्दभ, वैशाखनंदन और चक्रीवान, ये किसके? गधा के पर्यायवाची हैं। देखते हैं अगला नदी, नदी के पर्यायवाची हैं सरिता, अपगा, सरिता, अपगा, निम्नगा, तटिनी, वाहिनी, कूलिनी, तरनी, लहरी, कूलंकषा, कूलवती, तरंगवती, द्वीपवती, स्रोतस्विनी, पयस्विनी, सिंधुगामिनी, शैवालिनी, तरंगिणी और निर्झरणी, ये पर्यायवाची हैं नदी के और बहुत महत्वपूर्ण पर्यायवाची हैं सारे। आपको बिल्कुल एज it is रट लेने हैं सारे पर्यायवाची, बहुत महत्वपूर्ण है। इसके बाद नदी के बाद गंगा के, यहाँ पर देखिए ऊपर मैंने देखा था क्या, निम्नगा, निम्नगा जो है, निम्नगा और अपगा, ये दोनों किसके पर्यायवाची हैं, नदी के। इसी से मिलते जुलते हुए दो पर्यायवाची हैं, देवापगा और त्रिपथगा। देखिए देवापगा और त्रिपथगा, ये गंगा के पर्यायवाची हैं। तो इनमें आप अच्छे से विभेद कर लीजिए कि कौन किसके हैं। जाह्नवी, देखिए शुद्ध वर्तनी यही होती है। शूरशरी, सुरसरित, शूरधुनी, देवनदी, देवशरी, ठीक है। देखिए सरी माने नदी होता है, मैंने ऊपर बताया था ना आपको, सरी माने क्या होता है। देखिए यहाँ पर सरिता और सरी दोनों लिखे होंगे। हाँ वैसे सरी माने भी नदी होता है, सरिता लिखा हुआ है यहाँ पर। तो जो देवताओं की नदी है इसलिए इसको कहा गया है, गंगा जी को देवताओं की नदी कहा गया, देव नदी, देवशर, देवधुनी। देख लीजिए यहाँ पर कई सारे नदीश्वरी जो नदियों में भी श्रेष्ठ है। सुरसरी, देखिए सारे सुरसरित, सुरधुनी, सारे जो है वो अर्थ दे रहे हैं कि ये देवताओं की नदी है। इसके बाद विष्णुपदी, मंदाकिनी, मंदाकिनी तो एक नाम है, आप लोग बताइए मंदाकिनी नदी के किनारे कौन सा प्रसिद्ध तीर्थ स्थल बसा हुआ है। आगे अलकनंदा, अच्छा अलकनंदा के किनारे कौन सा प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है। और भूगोल में जो पांचों प्रयाग हैं जिनको पंच प्रयाग बोलते हैं, मुझे उम्मीद है कि आपने अच्छे से कंठस्थ कर लिए होंगे। विष्णु प्रयाग, कर्ण प्रयाग, रुद्र प्रयाग और जितने भी देव प्रयाग, जितने भी ये प्रयाग हैं, किन किन नदियों के मेल से बने हैं और इनका उत्तर से दक्षिण क्रम क्या है, मतलब कौन ऊपर है, उसके बाद कौन सी नदी मिल गई तो कौन सा प्रयाग बन गया, इस प्रकार से। तो आप इसको मैप अच्छे से देख लीजिए कि कौन सा प्रयाग उत्तर से दक्षिण में क्रम क्या है इनका और कौन किस नदी के मिलने से बने हैं। आगे ध्रुवनंदा, अलकनंदा, नदीश्वरी, भागीरथी और जहन तनया, जहन तनया, ठीक है। आगे देखते हैं दिन के पर्यायवाची। दिन के पर्यायवाची हैं दिवस, दिवा, वार, वाशर, वाशक और अहन। अगला देखते हैं सूर्य के पर्यायवाची। दिनेश, देखिए दिन में ईश, ईश या दिन से जुड़े हुए जो पर्यायवाची होंगे वो सब सूर्य के होंगे। देखिए दिनमणि, दिनकर, दिवाकर, दिवा भी हमने पढ़ा सूर्य का है, ठीक है। प्रभाकर, रवि, भानु, भास्कर, आक, अर्क, अंशुमान, अंशुमाली, तरणी, ठीक है। आप लोग तरणी, आप लोग बताइए तरणी, तरनी और तरुणी, इन तीनों में क्या अंतर है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मैं बताइए। आदित्य, तमारी, सहस्रांशु, मरीचि, यहाँ पर देखिए मरीचि दिया हुआ है और अभी हमने नोटिस किया है ये कि मरीचि जो है वो किरण का पर्यायवाची है और मरीचि किसका है, वो सूर्य का है। देखिए अंतर क्या है, चा में यहाँ पर बड़ी की मात्रा लगी है और यहाँ पर छोटी की मात्रा है, ठीक है। तो मरीचि जो है वो किरण का है और मरीचि सूर्य का पर्यायवाची है, महत्वपूर्ण है ये। सविता, मार्तंड बहुत महत्वपूर्ण पर्यायवाची है। पतंग, हंस और पूषा ये पर्यायवाची किसके हैं, सूर्य के हैं। और अंतिम इसमें पर्यायवाची है यमुना का, देख लेते हैं इसको भी।
यमुना वास्तव में सूर्य की पुत्री के रूप में परिभाषित है, सूर्य की पुत्री माना जाता है इनको। सूर्य तनया, देखिए जितने भी पर्यायवाची आपको मिलेंगे यहाँ तक, कहाँ तक, यहाँ तक पर्यायवाची जो है सूर्य की पुत्री के रूप में। भानुजा, भानु की पुत्री, भानु यानी सूर्य, सूर्य की पुत्री। अर्कजा, अभी हमने पढ़ा अर्क माने सूर्य होता है। तरणिजा, तरण तनुजा, तनुजा माने पुत्री होता है। रवि तनया, रवि यानी सूर्य, सूर्य की पुत्री। रवि सुता, देखिए सारे पर्यायवाची जो है सूर्य की पुत्री के रूप में ही यहाँ पर हैं। सूर्य सुता, अर्क सुता, ठीक है। इसके बाद कुछ और पर्यायवाची हैं, कालिंदी, कालगंगा, जमुना और कृष्णा। तो ये कुल चौबीस पर्यायवाची मैंने आपको करा दिए। आप लोग बताइए कि ये पर्यायवाची कैसे हैं, इनकी गुणवत्ता कैसी है और आप लोग की तैयारी कैसी चल रही है बताइए। धन्यवाद।